हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट 104 लेके आए हैं और ये hindi से संबंधित होंगे। आज हम hindi से संबंधित व्याकरण के भी प्रश्न को जानेंगे, उसके साथ साथ gadyansh से संबंधित भी प्रश्न को जानेंगे और जानेंगे gadyansh से संबंधित प्रश्न कैसे पूछेंगे आपके एग्जाम में और उसको बनाते कैसे हैं। ठीक है, तो इन सभी प्रश्नों को जानेंगे इस वीडियो में, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन है कि दिए गए शब्द का स्त्रीलिंग रूप आपको बताना है। शब्द दिया हुआ जेठ, जेठ शब्द का आपको स्त्रीलिंग बताना क्या होगा। ऑप्शन में दिया है जेठरान दिया हुआ है, उसके बाद जेठानी दिया हुआ है, जेठीन, जेठराइन। तो जेठ का स्त्रीलिंग क्या होगा आपको ये बताना है। तो बता दें हम, जेठ का स्त्रीलिंग होता है जेठानी। क्या होता है? जेठानी। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन बी हो जाएगा जेठानी। जेठ का स्त्रीलिंग जेठानी होगा। ठीक है, आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में पंडित का स्त्रीलिंग क्या होगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शब्द का समास विग्रह आपको बताना है। ठीक है, इसका समास विग्रह करना है। समास दो या दो से अधिक पदों के मेल से बने पद को हम लोग समास बोलते हैं। समास के छह भेद है। कितने भेद हैं? छह भेद हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है आपको शब्द घुड़ दौड़। घुड़ दौड़ का आपको समास विग्रह करना है। इसका समास विग्रह कैसे करेंगे? ऑप्शन में दे रखा है दौड़ने वाला घोड़ा होगा इसका समास विग्रह, या घोड़ा और दौड़, घोड़े जैसी तेज दौड़, घोड़े की दौड़। तो बता दें अगर घुड़दौड़ का अगर आप समास विग्रह कीजिएगा तो कैसे कीजिएगा? घुड़दौड़ यानी कि घोड़े की दौड़, घोड़े की दौड़। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, घोड़े की दौड़। और इसमें समास कौन सा है? इसके साथ साथ आप ये भी जान लीजिए इसमें समास क्या है, घुड़दौड़ में कौन सा समास है। तो देखिए घुड़ दौड़, इसका विग्रह क्या किए थे? घोड़े की दौड़। इसमें तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास। तत्पुरुष में भी कौन सा समास है? कौन सा तत्पुरुष? तो घोड़े की दौड़, घोड़े का संबंध दौड़ से है तो सम, संबंध, संबंध तत्पुरुष। कौन सा तत्पुरुष? संबंध तत्पुरुष। ठीक है, घुड़दौड़ में संबंध तत्पुरुष है और समास के कितने भेद? छह भेद है। और घुड़दौड़ का विग्रह होगा समास विग्रह घोड़े की दौड़, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि देखिए कामिनी को अपने माता पिता के वचनों के ऊपर श्रद्धा थी। यहाँ जो अंडरलाइन किया गया है वचनों के ऊपर, इसी में एरर है। क्या होगा सही? क्या होगा? वचनों पर श्रद्धा थी या वचन के ऊपर श्रद्धा थी, वचन पर श्रद्धा थी, या किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, यानी जो है उसी को हमको रखना है। क्या होगा करेक्ट आंसर आपको ये बताना है। ठीक है, तो देखिए वचनों के ऊपर यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे होना चाहिए वचनों पर। क्या?
वचनों पर, ठीक है। तो कामिनी को अपने माता-पिता के वचनों पर श्रद्धा थी, वचनों के ऊपर नहीं, वचनों पर। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वचनों पर, ठीक है। यहाँ पे एरर है, यहाँ के, के नहीं आएगा। और उसमें बता दे किससे संबंधित त्रुटि है, कभी-कभी ये भी पूछता है कि लिंग से संबंधित त्रुटि है कि कारक से संबंधित त्रुटि है कि क्रिया के संबंधित त्रुटि है, है ना। तो यहाँ देखिए वचनों के ऊपर, हाँ पर आ गया, तो समझ लीजिए इसमें कारक संबंधित त्रुटि है, कारक संबंधी त्रुटि है। इस ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ वचनों के ऊपर नहीं होगा, केवल वचनों पर होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उचित शब्द का चयन करना है आपको। अनेक शब्दों के बदले एक शब्द ही है। जो शोक करने योग्य ना हो, जो शोक करने योग्य ना हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, ठीक है। ऑप्शन में आपको दे रखा है अनेर, अनियमित, अशोक, शोकनीय। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा अशोक। क्या होगा? अशोक इसका आंसर हो जाएगा। अशोक मतलब होता है जो शोक करने योग्य ना हो, जो शोक करने योग्य ना हो उसे बोलेंगे अशोक। और शोकनीय, शोकनीय किसको बोलेंगे हम लोग? जिसका शोक किया जाए, जिसका शोक किया जाए उसे हम लोग बोल, हम लोग बोलेंगे शोकनीय। और जो शोक करने योग्य ना हो उसे बोलेंगे अशोक। अनेर, अनेर का मतलब क्या होता है? हाँ, जो पास का ना हो, कोई पता नहीं है कहाँ का ना होता अनेर, अनेर जो पास का ना हो, जिसको जो पास का ना हो, जिसको आप लोग जानते नहीं है, हाँ उसे अनेर बोलते हैं। अनियमित, अनियमित मतलब क्या? जो नियम के अनुकूल ना हो उसे अनियमित बोलेंगे। जो नियम के अनुकूल, जो नियम के अनुकूल ना हो उसे बोलेंगे अनियमित। तो ये चारों वर्ड को आपको ध्यान में रखना है। जो पास का ना हो अनेर, जो नियम के अनुकूल ना हो अनियमित, जो शोक करने योग्य ना हो अशोक बोलेंगे उसे, जिसका शोक किया जाए उसे बोलेंगे शोकनीय। चारों वर्ड को आपको ध्यान में रखना है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि विपत्ति के समय थोड़ी सहायता भी बड़ी होती है। सही बात है, विपत्ति के समय अगर कोई भी आपका सहायता करे तो वो बहुत बड़ी बात है। उक्त भाव की व्यंजक लोकोक्ति चुनिए, ठीक है। विपत्ति के समय थोड़ी सहायता भी बड़ी होती है, ठीक है, इसका लोकोक्ति का आपको चुनना है। डूबते को तिनका सहारा, या चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, या आम के आम गुठलियों के दाम, या ईर्ष्या करना। तो यानी विपत्ति के समय थोड़ी सहायता भी बड़ी होती है, इसका मतलब क्या हुआ? डूबते को तिनका सहारा, जो डूबते हैं उसके लिए अगर तिनका भी वो भी नहीं कहता है कि मतलब है क्या कहते हैं इसको, कहीं पे आग लग गया, हम लोग सुने होंगे कहानी टाइप का सुने होंगे, कहीं आग लग गया, आग लग गया, कोई उसको बुझा नहीं रहा, हाँ तो एक चिड़िया कोशिश कर रहा, कोशिश कर रहा, चोंच में पानी ले रहा, उसको डाल रहा, पानी ले रहा, डाल रहा है। तब कोई आदमी बोल रहा है कि काहे इतना मेहनत कर रहे हो, या पानी से थोड़े बुझेगा आग। तब वो बोलता है कि जब इतिहास लिखा जाएगा तो उस पन्नों में ये भी लिखा जाएगा कि मतलब बुझाने वाले के नाम में मेरा भी नाम उस समय होगा। कोशिश तो किया ना कि वो बुझाने का, भले ही आग बुझानी, कोशिश तो किया, चोंच में पानी लेके बुझा रहा था, वही है डूबते का तिनका भी सहारा काफ़ी है। उसी तरह ना विपत्ति के समय थोड़ी सहायता भी बड़ी होती है, तो उसका उस लोकोक्ति का भाव भी ये है क्या, डूबते को तिनका का सहारा। ठीक है, इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। हाँ, लगाने वालों में नहीं था, बुझाने वालों में से मेरा नाम लिखा जाएगा। हाँ, ये ऐसा था कहानी, आप लोग सुने होंगे। देखिए अब आ गया gadyansh, है ना, इस gadyansh को पढ़िए और पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। ठीक है, बस इतना gadyansh है, इसको पहले आपको अच्छा से पढ़ना है ध्यान से। उसके बाद जो आंसर दिया हुआ देखिए यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके अलावा देखिए यहाँ भी क्वेश्चन है, यहाँ भी क्वेश्चन है, कुल पांच क्वेश्चन लेके आए हैं। ठीक है, यहाँ भी क्वेश्चन है और यहाँ भी क्वेश्चन है, पांचों क्वेश्चन का आंसर आप लोग को देना है। ठीक है, पहले हम gadyansh को अच्छा से पढ़ते हैं। ठीक है, मनोहर देवी के कंठ से तुलसीदास का छंद, कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरज सुंदरम सुनकर सूर्य कुमार के न जाने कौन से सोते संस्कार जाग उठे। साहित्य इतना सुंदर है, संगीत इतना आकर्षक है, उनकी आंखों ने जैसे नया संसार देखा हो, कानों ने ऐसा संगीत सुना जो मानो इस धरती पर दूर किसी लोक से आता है। अपनी इस विलक्षण अनुभूति पर स्वयं चकित रह गए। अपने सौंदर्य पर जो अभिमान था वह चूर चूर हो गया। बस यही gadyansh है, इसको हम पढ़ लिए, ठीक है। अब इसका क्वेश्चन का आंसर देने की हम लोग कोशिश करेंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए, सूर्य कुमार को किस पर अभिमान था? यहाँ पे सूर्य कुमार है ना, यहाँ सूर्य कुमार, इसको किस पर अभिमान था? ठीक है, ऑप्शन में दिया अपने संस्कार पर, अपने आदर्शों पर, अपने सौंदर्य पर, अपने गुणों पर। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? सूर्य कुमार को किस पर अभिमान था? देखिए यहाँ पर अंतिम वाला लाइन पढ़िए, अपने सौंदर्य पर जो अभिमान था, यानी किस पर अभिमान था? सौंदर्य पर सूर्य कुमार को। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, उसको सौंदर्य पर अभिमान था। तो देखिए हम जो gadyansh था उसी को पढ़े, उसी में इसका आंसर छुपा हुआ था, बस अपने सौंदर्य पर उसको अभिमान था, ये इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, एक क्वेश्चन बन गया, एक क्वेश्चन, एक नंबर आपके झोली में गिर गया। बस इसी तरह पहले gadyansh को अच्छा से पढ़ना है, उसके बाद आंसर देना है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बस वही gadyansh सब में सेम है। क्वेश्चन है कि सूर्य कुमार का संस्कार जाग उठने का कारण क्या है? हाँ, उसके अंदर का संस्कार जाग उठा, उसके पीछे कारण क्या है? ऑप्शन में दे रखा है मनोहर देवी का छंद, तुलसीदास की कृति, तुलसीदास का संगीत, तुलसीदास का छंद। ठीक है, तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा तुलसीदास का छंद। देखिए यहाँ पर पढ़िए, मनोहर देवी के कंठ से तुलसीदास का छंद आया ना, तुलसीदास का छंद। कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरज सुंदरम सुनकर सूर्य कुमार के ना जाने कौन से सोते संस्कार जाग उठे। संस्कार जाग उठने का कारण क्या है? तुलसीदास का छंद। ठीक है, यहीं से हम लिए ना, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, तुलसीदास का छंद के कारण उसके अंदर का संस्कार जाग उठा। देखिए कहाँ इसमें दो नंबर आपका झोली में चले गया, बस एक नंबर दो नंबर ऐसे ही करके बनाया जाता है। मतलब gadyansh को पढ़ना है बस, जो gadyansh में उसी आंसर छुपा रहता है, बस उसको आपको समझना है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य कुमार ने छंद किसके कंठ से सुना? इस gadyansh में सूर्य कुमार ने छंद किसके कंठ से सुना, आपको ये बताना है। ठीक है, देखिए ऑप्शन में दे रखा है मनोहरा देवी, तुलसीदास, सूर्य कुमार, सूरदास। देखिए यहाँ पे सूरदास कहीं पे आया है, एक छांटने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, सूर्य कुमार कंठ सुनता है जब, तो वो खुद थोड़ा सुनाएगा, इसमें सूर्य कुमार भी नहीं आएगा। अब होगा तो या तुलसीदास या मनोहरा देवी। अब देखिए क्वेश्चन में करा सूर्य कुमार ने छंद किसके कंठ से सुना? कंठ से सुना तो मनोहर देवी के कंठ से ना, है ना, वो एक पहला लाइन मनोहर देवी के कंठ से सुना। किसका छंद? तो तुलसीदास का छंद। यहाँ पे क्वेश्चन में नहीं करा कि किसका छंद सुना, वो वो कहता कि किसके कंठ से सुना तुलसीदास का छंद, तो मनोहरा देवी। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मनोहरा देवी के कंठ से सुना सूर्य कुमार छंद। किसका छंद? तो तुलसीदास का छंद। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट है कि सूर्य कुमार की आंखों ने देखा क्या? सूर्य कुमार की आंखों ने देखा क्या देखा? ऑप्शन में दिया, दिया है साहित्य, साहित्य, नया संसार, पुरान संसार, आकर्षक संगीत। क्या देखा अपनी आंखों से, क्या देखा वो? तो याद देखिए साहित्य के बारे में यहाँ पे कहीं कहा गया है, कहीं पे चर्चा है नहीं है। इसको ऐसे काटिए, छांटिए, छांटने से अगर आ गया आपको तब बस आप तो आंसर ले जाइएगा। उसके बाद है पुरान संसार, यहाँ तो पुरान संसार के बाद कहीं जिक्र नहीं किया गया है। आकर्षक संगीत, आकर्षक संगीत इतना आकर्षक, हाँ ये तो है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन करा सूर्य कुमार की आंखों ने क्या देखा है, तो देखिए आकर्षक संगीत, इनकी आंखों ने जैसा नया संसार देखा हो, नया संसार देखा, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नया संसार। सूर्य कुमार की आंखों ने देखा क्या? नया संसार, क्योंकि इधर इस लाइन में नया संसार देखने की बात कर रहा है, बस नया संसार हो जाएगा, सॉरी, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है।
अंत्य अंतोत्य गत्वा, अंतोत्य गत्वा, अंत, अंततो गत्वा का अर्थ क्या होता है? अंतिम यात्रा, अंतन, अंततः, अंतिम अवसर, है ना। तो देखिए अंततो गत्वा का अर्थ होता है अंततः, क्या? अंततः, अंतिम रूप से, अंततः। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। तो ये पांच क्वेश्चन था gadyansh से रिलेटेड, पांचों क्वेश्चन को gadyansh को पढ़ के हम बता दिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल crazygsadda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।